Hello guys, welcome to my YouTube channel. मैं हूं चित्रा। आज मैं आपके साथ पालक लच्छा पराठे की रेसिपी शेयर करने जा रही हूं, तो चलिए शुरू करते हैं। पालक लच्छा पराठा बनाने के लिए हमें चाहिए पालक, एक बोल आटा। इससे हम आराम से चार से पाँच लोगों के लिए पराठे बना सकते हैं। फिर देखते हैं मसालों में। यहाँ पे मैंने सात से आठ हरी मिर्च ली है, डेढ़ इंच अदरक, लहसुन, आमचूर पाउडर, Garam Masala, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, नमक, अजवाइन और चीज़। पालक की प्यूरी बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे मिक्सर जार। अब लेंगे पालक, उसमें डालेंगे हरी मिर्च, अदरक और लहसुन। फिर इसको अच्छे से ग्राइंड करेंगे। आप इस बात का ध्यान रखना, पालक प्यूरी बनाते वक्त हमें पानी ऐड नहीं करना है। पालक प्यूरी बनके रेडी है। अब हम इसे आटे में डालेंगे और यही प्यूरी से इसका डो बनाएंगे, पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अब हम मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले लेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच आमचूर पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच Garam Masala और अजवाइन डालेंगे और लास्टली स्वादानुसार नमक। अब हम डो बनाने को स्टार्ट करते हैं। इस तरीके से हमारा डो बन के रेडी है। इस पर हम कपड़ा डालेंगे और आधे घंटे के लिए इसे रेस्ट करने देंगे। अब हमारा आधा घंटा पूरा हो चुका है। अब इसकी एक लोई लेंगे और उसे बेल लेंगे। बेलने के लिए हमें इस पे थोड़ा आटा डालना है ताकि वो चिपके नहीं। क्योंकि ये लच्छा पराठा है, इसमें लेयर्स होते हैं, तो इसके लिए हमें इसके ऊपर थोड़ा आटा स्प्रिंकल करना होगा। इसके बाद मैं यहाँ पे इसको ऐसे कट करती जाऊंगी। अगर आपको ये प्रोसेस थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा है तो आप इसकी प्लेट्स भी बना सकते हो। फिर आप देख सकते हो कि मैं ये यहाँ पे इसको ऐसे एक साथ करके इसको गोल गोल करते हुए इसका जो लास्ट वाला एंड है ना, वो बीच में ऐसे दबा के उसको रेडी कर देती हूँ। वो एंड को दबाना ज़रूरी है, नहीं तो लच्छा बेलते समय वो बाहर आ सकता है। आप देख सकते हैं इसके ऊपर ऐसे लेयर्स आ गए हैं। अभी इसे हम बेल लेंगे। पराठा बेलते समय हमें इसे ज़्यादा पतला नहीं करना है। अब ये रेडी है, इसे हमें अभी सेक लेना है। हमें इसे दोनों साइड से अच्छे से सेक लेना है। मैं यहाँ पे ऑयल यूज़ कर रही हूँ, आप घी भी यूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं इसकी लेयर्स अभी आने लगी है। पराठा दोनों साइड से अच्छे से सेक के रेडी है। अब इसे हम प्लेट में सर्व करेंगे। आप देख सकते हैं इसके अच्छे से लेयर्स आ गए हैं। अब इसके ऊपर मैं चीज़ ग्रेट करके डालूंगी। चीज़ ऑप्शनल है, आप इसकी जगह पे घी भी यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से हमारा पालक लच्छा पराठा बनके रेडी है। आप इसे घर पे ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिएगा और इसे दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा।